अस्सलाम वालेकुम everyone, this is me Rubab Malik and you are watching Mushwarah.
And this is me Sobia Sultan और आज हम डिस्कस करेंगे what is the right age of getting married. तो बताइएगा रुबाब, सही एज क्या है यार आखिर?
मेरी एज तो अभी ट्वेंटी है, मैं तो अभी छोटी बच्ची हूँ, लेकिन मुझे लगता है सोबिया आपकी हो गई है।
हाँ। हम्म मेरी हो गई है, लेकिन चले यहाँ पे हम अपनी अपनी डिस्कस नहीं करते, यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं कि आखिरकार एक राइट एज क्या है। तो उसमें ये है कि I guess हर किसी की एक अपनी अपनी एज होती है, जो जिसके अकॉर्डिंग जिसका जहाँ पे दाना पानी होता है, जहाँ पे उसकी किस्मत नसीब जुड़े होते हैं और जिस टाइम पे जुड़े होते हैं।
क्या है? होती है। हम्म हम्म हम्म
लेकिन अ, पता क्या है, अभी हमारी सोसाइटी में ये एक बड़ी एक नेचुरल सी अ, बात है कि अ, लड़की अभी बीस में आई नहीं है, उसकी शादी की फ़िक्र हो जाती है।
वही ना।
माँ बाप उसके जो हैं वो अभी चौदह पंद्रह की होती है, उसका जहेज़ जोड़ने लगे होते हैं कि इसकी शादी कर देनी है।
हाँ, ऐसे ही है, ऐसे ही है, ऐसे। हम्म हम्म
उस पर बड़े लोग होते हैं, पैसा खर्चते नहीं अपनी बेटियों पे, भाई ये तो पराया धन है, इसने तो चले जाना है, असल तो बेटा है हमारा जिसको हमने पढ़ाना है लिखाना है।
हाँ,
बड़ी फैमिलीज़ में ये होता है।
आप तो बीस की बात कर रही है ना, कुछ फैमिली में होता है एटीन की हो गई है, वो समझते हैं बच्ची बहुत मैच्योर हो गई है, इसकी अब शादी कर दो देख के।
मैच्योर हो गई है, इसकी अब शादी कर दो।
हम्म
तो बड़े अ, मर्द हज़रात हैं जिनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि भाई अभी तक आपने शादी नहीं की।
हम्म
इसमें ये एक पुरानी अब वही रवायात को हम कर रहे हैं कि भाई जब बस बीस से ऊपर आओ तो शादी, अ, कुछ लड़का बिगड़ा हुआ है शादी कर दो, लड़के के पास अर्निंग नहीं है शादी कर दो, लड़के को कोई बीमारी है शादी कर दो, मतलब इनको शादी इनका सोल्यूशन है।
हम्म हो जाती थी। हम्म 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 शादी कर दो। और मेरे ख्याल से तो सोबिया अ, जो एक मेल कम्युनिटी है उसके लिए शादी लेट होना ज़्यादा वो वो रहता है।
क्योंकि उन्होंने, हम लड़कियां जो हैं हमारे लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी आसाइश, हमने घर बैठे खाना है, मतलब अ, हमारे जो घर के महरम हैं उन्होंने कमा कर लेकर आना है।
खाना है। हम्म हम्म
लेकिन अब यहाँ पर अगर एक मर्द ज़ात की बात की जाए रुबाब, तो अ, कौन रिश्ता देता है जब तक वो अर्न ना करें, जब तक वो अपने सेटल्ड नहीं है, और जब तक लाइक इस तरह लड़कों को होता है, बड़े मर्द की एक उनकी ईगो अपनी होती है कि भाई हमने पहले सेटल होना है फिर हमने शादी करनी है।
जब तक वो सेटल्ड ही नहीं है। ऐसे ही है। हम्म और ये ठीक भी है सोबिया।
और ये ठीक भी है I guess settle होने में चाहे आपको twenty eight, twenty nine, thirty, thirty five तक you are enough young, अगर लड़कों की बात की जाए, क्योंकि लड़कियां तो लाइक इतना गैप तो नॉर्मल है कि अगर
hmm हम्म हाँ, और मेरे ख्याल से भी लड़कियों की जो राइट एज होनी चाहिए वो ट्वेंटी फाइव से तो थोड़ा आसपास होनी चाहिए, क्योंकि तब तक आपकी डिग्री हो जाती है, आप, आप सेटल्ड हो जाते हो।
आसपास डिग्री हो जाती है। हम्म
लेकिन आप पहले जल्दबाजी करो ना, आपका करियर बनाओ ना अ, आपके लड़के का करियर बनाओ, तो फिर ऐसी ज़िंदगी कैसे गुजरती है।
हम्म अच्छा, ये शादी ना एक ऐसा लड्डू होता है जिसकी अट्रैक्शन सबको होती है, लेकिन पता है ये एक कोई बहुत ही अट्रैक्टिव चीज़ नहीं है।
हम्म
अ, मेरी बहुत सारे मेरे क्लास फेलोज़ हैं जिनकी यकीन करो जब मैं ओ लेवल्स में थी तब मंगनियाँ हुई हुई थी, जब मैं अ, इधर अपने फ़र्स्ट ईयर में थी कईयों की निकाह हो चुके हुए थे, रुखसती होना बाकी थी, और अब यकीन करो उनके हाथ में बच्चे पकड़े हुए हैं और वो रो धो रही होती है, यार तुम तो जा रही हो, अपना करियर बना रही हो, हम यहाँ पे हैं।
हम्म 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 हम्म, हाँ,
देखो शादी जल्दी करना बुरी बात नहीं है, लेकिन आप पेरेंट्स को एटलीस्ट देखना चाहिए कि वो जगह तो देखें जहाँ पे क्या उनकी बच्ची आगे बढ़ सकती है।
कर रहे हैं। हम्म जल्दी के चक्कर में कहीं भी वहीं पे हम्म
उनकी पढ़ाइयाँ, स्टडीज़ रुबाब वहीं पे छुटी हुई हैं। और ये सूरत हाल है।
यार शादी तो इन दी एंड आपकी होनी है, लेकिन ये नहीं कि आप पहले अपनी ड्रीम्स पूरे कर लो, कोई रिग्रेट ना रहे कि यार मैं ये चीज़ कर सकती थी, मैंने ये चीज़ नहीं की।
होनी है। हम्म।
तो ये नहीं कि आप पहले अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लो, अपना करियर बना लो, इन दी एंड आप शादी ही होनी है, वो सारी लाइफ पड़ी है।
होनी है। और बड़े पेरेंट्स हैं जो कि बच्चियों की शादियां कर देते हैं और कहते हैं बाद में पढ़ लेना, जो तुमने करना हो बाद में कर लेना।
हम्म लेकिन वो नहीं होता।
Do you really think Rubab के बाद में परमिशन मिलती है?
हम्म
कितनी हमारे पाकिस्तान में परसेंटेज है जहाँ पे जॉब की इजाज़त दी जाती है शादी के बाद या पढ़ाई की इजाज़त दी जाती है?
है। हम्म पढ़ाई की।
वो अपनी अगर यही तुम किचन में हो और एक सास किचन में है तो यहाँ पे फैमिली बैठी हुई है ना, तो वो अकेली कर रही है काम, तो वो ये देखेंगी कि मेरी ये बहू यहाँ क्यों बैठी हुई है, अंदर क्यों नहीं है, चाहे उनके साथ उनकी बेटियाँ भी बैठी हुई हैं लेकिन वो अपनी बेटियों को नहीं देखेंगे।
हम्म बैठे ऐसे ही ऐसे ऐसे ही। हम्म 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 हम्म, नहीं देखेंगे।
तो ये चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं।
और परमिशन की बात, अगर परमिशन मिल भी जाए ना सोबिया, हंड्रेड एंड वन परसेंट अगर किसी को परमिशन मिल भी जाए उसके बाद पढ़ाई कंटिन्यू करने की या जॉब कंटिन्यू करने की, लेकिन नहीं होती।
हाँ। हम्म।
बच्चे हो जाना, उनको संभालना, अपने टाइम देना।
नहीं, घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी। अभी देखो, अभी हम जैसे मर्ज़ी उठ रहे हैं, जाग रहे हैं, जहाँ मर्ज़ी आ जा रहे हैं, वो हमारी लाइफ है, पेरेंट्स को पता है।
हम्म वो हमारी लाइफ है। हम्म
बाद में ऐसा नहीं होता, बाद में आपको बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उठानी पड़ती है और अगर आप ना उठाएं तो मेरे नज़दीक आप फिर अ,
नहीं होता है। फेल है।
मतलब हाँ फिर सिली है और तो मतलब आप फिर जहालियत का मुज़ाहिरा कर रहे हैं, क्योंकि डेफिनेटली इसमें तो कोई वो नहीं है, ज़िम्मेदारी आपकी आपने उठानी है, लेकिन ऑब्वियसली हर चीज़ के एक राइट टाइम होता है।
<laughs> बस। हाँ होता है।
अब अगर बात की जाए कि राइट टाइम क्या है शादी का, तो मेरे नज़दीक रुबाब हर बंदे का अपना एक राइट टाइम है।
हम्म
हो सकता है तुम्हारी तेईस राइट टाइम हो, हो सकता है मेरी छब्बीस राइट टाइम हो, हो मतलब ये एक, हमें नहीं पता कब होना है, कहाँ होना है।
ऐसे वो ये तो कहते हैं ना जोड़े आसमानों पे बनते हैं, वो तो बन गया यार, जब होना है आपका हो जाना है।
जोड़े आस हाँ, मुझे क्या पता मैं तीन साल चार साल बाद छब्बीस में जाके कर रही हूँ, मुझे क्या पता मेरी कल ही हो जाए, तुम्हें क्या पता।
नहीं पता।
तो जब ये हमारी जब हमारी एजुकेशन के साथ साथ हर चीज़ सेटल हो जाती है, लड़कियों की बात कर रही हूँ अब मैं फ़िलहाल, तो लड़कियों का ये है कि उनकी चौबीस पच्चीस तक जब डिग्री ख़त्म हो जाती है, क्योंकि आजकल तो रुबाब डिग्री ऐसे ही है, चार साल की तो हमारी है, मेडिकल का देखा जाए तो पाँच साल मेडिकल, एक साल हाउस जॉब, तो पच्चीस छब्बीस लड़कियों के लिए बहुत ही नॉर्मल एज है और इसको प्लीज़ आप नॉर्मलाइज करना स्टार्ट कर दें।
हम्म हम्म ऐसे ऐसे हम्म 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 करें।
पच्चीस छब्बीस को तो लोग ऐसे देखते हैं लड़कियों को कि उनको तो देखते बूढ़ी ही हैं ये, यार ये तो लड़कियां ही नहीं हैं।
हम्म
भाई वो भी लड़कियां ही हैं, उन्होंने अपना करियर जो है वो संभाला है, किया है, फिर ही वो यहाँ पर आई हैं अपनी शादी की एज है, और उन्होंने क्या उखाड़ लिया जिन्होंने इक्कीस बाईस में शादी कर ली है।
ऐसा ही हम्म कर लिया।
मैं ऐसा नहीं कह रही कि उन्होंने कुछ गलत किया है, डेफिनेटली अच्छी बात है, हर बंदे का वो है, लेकिन इसमें एक आप पढ़ लिख कर अपनी एक फैमिली का आगाज़ करें, क्योंकि औरत ने तो बच्चों की परवरिश भी करनी होती है, तो पढ़ाई हर चीज़ उससे स्टार्ट होती है, तो पढ़ाई बहुत मैटर करती है।
करनी है। तो इन दी एंड सोबिया सोसाइटी को क्या Mushwarah देना चाहेंगी आप कि मतलब क्या होना चाहिए, कि what is the exactly चले लड़कियों की तो हमने बात कर ली, लड़कों के लिए अब क्या एज होनी चाहिए?
इन लड़कों की, हाँ। अ, देखो रुबाब, लड़कों के लिए मैं यही Mushwarah दूंगी कि I guess twenty eight twenty nine उनकी राइट एज है मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि देखो अ, इंसान अब हम डिग्री लेते ही तुम्हें आइडिया तो होगा कहाँ कि, कौन सी जॉब मिल जाती है।
हम्म।
ज़्यादा ज़्यादा पाँच से दस परसेंट लोग होते हैं जिन्होंने अपने अब्बा जी का बिजनेस संभालना होता है, बैठे बैठाए उनको मिल जाता है, लेकिन रुबाब हर किसी को ऐसा नहीं मिलता।
हम्म। मिल जाता है। एफर्ट करनी पड़ती है।
एफर्ट करनी पड़ती है, जॉब करनी पड़ती है और बड़ा जो है वो अपना टाइम जो है वो लगता है। तो और किसी जॉबलेस को तो कोई रिश्ता देता भी नहीं है।
हम्म। नहीं देता।
उन वो हर चीज़ देखते हैं, भाई इनका अपना घर है, सब कुछ है, फिर ही वो जो है हामी भरते हैं।
बढ़ता है।
तो डेफिनेटली I guess females के लिए twenty six to twenty five to twenty six और मेल्स के लिए twenty eight, twenty nine, thirty is totally fine.
हम्म।
I am still repeating, it's totally fine. तो
और यही है कि अब आप ये ना सोचें, डोंट रश कि आपको जल्दी से शादी करनी है, क्योंकि मुझे पता है ये यंगस्टर्स जो होते हैं कि हमें जल्दी से बस शादी कर दो, पहले अपना करियर बिल्ड करें, अपने आप को कुछ बनाएं बनाएं, अट्रैक्शन है, तो बस ठीक है, अपने आप पे पहले मेहनत करें, शादी आपकी हो जाएगी।
हाँ, as I told you before, ये सिर्फ एक अट्रैक्शन है और कुछ नहीं है। हाँ हाँ, अपने आप पे मेहनत करेंगे ना तो शादी ऑटोमेटिकली हो जाएगी।
हो जाएगी। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।
तो अल्लाह निगहबान।